Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे आदित्य L1 से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो दोस्तों, जो अभी Aditya L1 mission launch किया गया है इंडिया के द्वारा, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं। तो इस लेक्चर में हम 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। पहला क्वेश्चन है, आदित्य L1 mission को किसने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा ISRO ने। तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा आदित्य L1 mission को लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, आदित्य L1 mission निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो जो आदित्य L1 है ये सूर्य से रिलेटेड है, यानी कि भारत का जो आदित्य L1 mission है ये सूर्य की स्टडी के लिए लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, आदित्य L1 mission को कब लॉन्च किया गया है? आंसर हो जाएगा 2 सितंबर 2023 को। तो सुबह दोस्तों ग्यारह बजकर पचास मिनट पर इसको लॉन्च किया गया है, तो ये पॉइंट भी आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदित्य L1 mission को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? आंसर हो जाएगा PSLV XL rocket से लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, आदित्य L1 mission को कहां से लॉन्च किया गया है? तो आदित्य L1 mission को लॉन्च किया गया है सतीश धवन स्पेस सेंटर से। कहां से दोस्तों? सतीश धवन स्पेस सेंटर से। और ये कहां पर स्थित है? श्री हरिकोटा में स्थित है। दोस्तों, अगर आपको Studykar से रिलेटेड किसी भी PDF को प्राप्त करना है तो वो आप हमारे Telegram Channel से प्राप्त कर सकते हैं। आपको टेलीग्राम पर जाना है, Studykar Official सर्च करना है तो आपको चैनल मिल जाएगा और आप उसे ज्वाइन करेंगे तो PDF भी मिल जाएंगे। इसके अलावा आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगला प्रश्न है, आदित्य L1 mission की अनुमानित लागत कितनी है? तो आंसर हो जाएगा 378 करोड़ रुपए की। अगला क्वेश्चन है, आदित्य L1 mission में L1 का अर्थ क्या है? तो दोस्तों L1 का जो अर्थ है वो है लैग्रेंज पॉइंट वन। क्या है दोस्तों? लैग्रेंज पॉइंट वन। तो यहां पर आप देखिएगा दोस्तों, इस पिक्चर में ये देख पा रहे हैं, ये है अर्थ और ये है सन। तो इसके बीच में एक पॉइंट है जिसका नाम है L1 point, ठीक है। तो इसे लैग्रेंज पॉइंट वन बोलते हैं। और ये जो आदित्य L1 लॉन्च किया गया है इंडिया के द्वारा, तो ये दोस्तों यहीं पर पहुंचने वाला है और यहीं से ये सूर्य का अध्ययन करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी से L1 की दूरी कितनी है? तो पृथ्वी से L1 की जो दूरी है वो है 15 लाख किलोमीटर। कितनी है दोस्तों? 15 लाख किलोमीटर, यानी कि ये है अर्थ और इससे ये 15 लाख किलोमीटर दूर है कौन? L1 point, ठीक है, यानी कि 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर है। अगला क्वेश्चन है, आदित्य स्पेसक्राफ्ट को L1 पॉइंट तक पहुंचने में करीब कितना समय लगेगा? तो जो स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया गया है दोस्तों वो कितने दिन में L1 पॉइंट तक पहुंचेगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी लगभग 125 दिन में। अगला क्वेश्चन है, आदित्य L1 में कितने पेलोड लगाए गए हैं?
तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सात। दोस्तों पेलोड का मतलब होता है इक्विपमेंट। कितने इक्विपमेंट लगाए गए हैं? तो सात इक्विपमेंट लगाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदित्य L1 के उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों पहला इस उद्देश्य है क्रोमोस्फीयर और कोरोना का अध्ययन करना। कोरोना का मतलब दोस्तों बीमारी से नहीं है, कोरोना का मतलब है कि जो सूर्य की एक लेयर होती है उसका अध्ययन करना। क्रोमोस्फेरिक और कोरोनल हीटिंग का अध्ययन करना इसका उद्देश्य है। इसके अलावा सौर कोरोना में चुंबकीय क्षेत्र, टोपोलॉजी और चुंबकीय क्षेत्र की माप करना इसका उद्देश्य है। इसके अलावा तापमान, वेग और घनत्व सीएमई का विकास और इमेजिंग करना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। तो दोस्तों ये हैं आदित्य L1 के उद्देश्य, तो इन्हें आप नोट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, आदित्य L1 की लॉन्चिंग के समय वजन कितना था? आंसर हो जाएगा 1775 किलोग्राम। आदित्य L1 के पेलोड का वजन कितना है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 244 किलोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदित्य L1 सूर्य का अध्ययन करने वाला भारत का कौन सा मिशन है? आंसर हो जाएगा पहला। तो भारत ने सूर्य के लिए पहला मिशन भेजा है। नाम क्या है इसका? Aditya L1। Aditya L1 mission के प्रधान वैज्ञानिक कौन है, यानी कि प्रिंसिपल साइंटिस्ट कौन है? आंसर हो जाएगा डॉक्टर शंकर सुब्रमण्यम। अगला क्वेश्चन है, आदित्य L1 mission की प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन है? तो उनका नाम है निगार साजी। क्या नाम है दोस्तों? निगार साजी। अगला क्वेश्चन है, आदित्य L1 पृथ्वी की कक्षा से बाहर जाने वाला ISRO का कौन सा मिशन है? तो इसका आंसर हो जाएगा पांचवा। तो देखिए दोस्तों, पृथ्वी की कक्षा से बाहर जाने वाला भारत का या ISRO का पहला मिशन कौन था? चंद्रयान फर्स्ट। फिर इसके बाद दोस्तों मंगलयान गया, फिर चंद्रयान सेकंड गया और फिर इसके बाद चंद्रयान थर्ड गया और अब आदित्य जो है ये पांचवा मिशन है ISRO का जो कि पृथ्वी की कक्षा से बाहर जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, जर्मनी और अमेरिका ने हीलियोस फर्स्ट Solar Mission किस वर्ष लॉन्च किया था? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1974 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल सन अर्थ एक्सप्लोरर 3 1978 में किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया था? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा अमेरिका। अगला क्वेश्चन है, ASO यानी advance space west observatory solar 2022 में किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो ये चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया था। अगला क्वेश्चन है, Parker solar probe solar mission America के द्वारा किस वर्ष लॉन्च किया गया था? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी 2018 में। अगला क्वेश्चन है, सूर्य क्या है? तो दोस्तों सूर्य एक स्टार है यानी तारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो 8 मिनट और 16.6 सेकेंड का समय लगता है।
सूर्य में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो सूर्य में सबसे अधिक मात्रा में जो तत्व पाया जाता है वो है हाइड्रोजन। कौन सा तत्व पाया जाता है दोस्तों? हाइड्रोजन। सूर्य की सबसे बाहरी परत को क्या बोलते हैं? तो जो सूर्य की सबसे बाहरी परत होती है उसे क्या बोला जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोरोना। ठीक है, सूर्य की सबसे बाहरी परत को क्या बोला जाता है? कोरोना बोला जाता है। सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी एक सौ उनचास दशमलव छह मिलियन किलोमीटर। पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर कब होती है? आंसर हो जाएगा 4 जुलाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा तत्व बहुतायत से पाया जाता है, यानी बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है? आंसर हो जाएगा हीलियम। तो पहले नंबर पर हाइड्रोजन है, फिर दूसरे नंबर पर हीलियम है। अगला क्वेश्चन है, सौर पृष्ठ पर लगभग कितना तापमान होता है? तो लगभग 6000 डिग्री सेल्सियस का तापमान होता है। अगला क्वेश्चन है, सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? तो दोस्तों कॉपरनिकस के द्वारा सौर प्रणाली या सोलर सिस्टम की खोज की गई थी। अगला क्वेश्चन है, ISRO के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में ISRO के जो अध्यक्ष हैं वो हैं एस सोमनाथ। अगला क्वेश्चन है, ISRO की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1969 में ISRO की स्थापना हुई थी। ISRO का फुल फॉर्म जरूर याद रखिएगा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में है। और दोस्तों विक्रम साराभाई ISRO के पहले अध्यक्ष थे, तो ये पॉइंट भी आप नोट कर सकते हैं। आपको ये लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और आपके लिए क्वेश्चन है जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। आप ये बताइएगा कि Aditya L1 mission जो है वो किसके लिए लॉन्च किया गया है। तो जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी Social media प्लेटफॉर्म पर। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।